Three hinge stiffening girder. सबसे पहले Stiffening Girder क्या होता है, इसका पर्पस क्या होता है, इसको समझ लेते हैं। ये हमने कल भी समझा था आपका। तो आपके ऐसे पहली लाइन क्या रही है, since the cable of the suspension bridge is the main load bearing member, the curvature of the cable of an unstiffened bridge changes as the load moves on the deck. तो ये आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जो आपका cable होता है suspension bridge का, वो आपका फ्लेक्सिबल होता है, वो आपका बेंडिंग मोमेंट रेजिस्ट नहीं कर सकता है। That is why जब इसमें आपका एक लोड मूव करेगा तो cable का जो आपका कर्वेचर होगा वो भी आपका चेंज होते रहेगा। The curvature of the cable will change as the load moves on the decking. तो अगर आपका एक अनस्टिफेंड ब्रिज है तो वहाँ पे अगर आपका एक लोड मूव कर रहा है, एक व्हीकल मूव कर रहा है, तो जो आपका कर्वेचर होगा cable का वो चेंज होते रहेगा। Therefore to avoid this the decking is stiffened by provision of either a three hinge stiffening girder और a two hinge stiffening girder. तो इसी को अवॉइड करने के लिए हम क्या करते हैं, आपका Stiffening Girder का यूज़ करते हैं। तो आपके पास जनरली टू टाइप्स के Stiffening Girder होते हैं, एक आपका थ्री हिंज Stiffening Girder है और एक आपका टू हिंज Stiffening Girder है। क्लियर है? तो थ्री हिंज में आपके तीन हिंज होंगे, तीन इंटरनल हिंज होंगे, एंड टू हिंज में आपके दो हिंज होंगे, राइट। अभी हम आपका थ्री हिंज पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? तो Stiffening Girder करता क्या है, कैसे इस प्रॉब्लम को अवॉइड करता है? तो थर्ड लाइन है, the Stiffening Girder transfers a uniform और equal load to each suspender irrespective of the position of load on the decking. तो Stiffening Girder क्या करता है कि आपका लोड डेक पे कहीं पर भी हो, आपका वो सस्पेंडर में इक्वल एंड यूनिफॉर्म लोड ही ट्रांसफर करेगा, चाहे आपका लोड किसी भी पोजीशन पे हो, राइट। तो इसलिए आपका जो cable का कर्वेचर होगा वो आपका यूनिफॉर्म रहेगा, आपका लोड की पोजीशन पे डिपेंड नहीं करेगा। क्लियर है? तो ये होता है आपका purpose of Stiffening Girder. And then आपका ये नीचे डायग्राम में आपको एक थ्री हिंज Stiffening Girder दिख रहा है, राइट। यहाँ आपके पे आपको ऊपर cable दिख रही है एक, ये आपके रेड कलर से मैंने cable बना दी है, ठीक है। एंड ये नीचे आपको डेक दिख रहा है, ठीक है। ये जो डेक है इसमें आपको एक ट्रस सा दिख रहा होगा यहाँ पर, इसे हम Stiffening Girder कहते हैं। इसी ट्रस के कारण आपका क्या होगा, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा लोड आपके सस्पेंडर्स पे, राइट। तो यहाँ पे आपके जो डेक है यहाँ पे आपको तीन हिंज दिख रहे होंगे। देखो यहाँ पे एक नंबर, यहाँ पे दो एंड्स में आपके हिंज है, डी एंड एफ, दो हिंज आपके एंड्स में रहेंगे, एंड एक आपका सेंटर पे है ई, ठीक है। तो तीन हिंज हैं आपके पास। और हिंज क्या होते हैं, जो आपका हमने ऑलरेडी पढ़ा था इंटरनल हिंज, है ना, आपका जो हमने डिग्री ऑफ स्टैटिक इंडिटर्मिनेसी के टाइम पे पढ़ा था इंटरनल हिंजेस, वही आपके यहाँ पे हिंज है। हिंज में आपका बेंडिंग मोमेंट जीरो होता है, ये आपको पता है, राइट।
तो यहाँ पे आप सबसे पहले इन जो आपके डिनोशन दे रखे हमने ए बी सी डी इनको चेक कर लो। जो आपका ये डी है, ये आपका डेक का लेफ़्ट सपोर्ट है, यहाँ पे एबटमेंट होगा आपका। और जो एफ़ है आपका एफ़ पॉइंट है जो आपका, वो क्या है आपका? राइट हैंड एबटमेंट है। ई आपका सेंटर ऑफ़ द डेक है राइट एंड जो आपका ए और बी और सी क्या है? ए आपका लेफ़्ट हैंड है केबल का और बी आपका राइट हैंड है केबल का and C is the centre of cable okay यहाँ पे डी आपका सेंट्रल डिप है केबल का that is maximum dip of cable and the length between two ends is capital L right तो ये आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो अब इसको हम एनालाइज कैसे करते हैं? एक्चुअली में क्या होता है, आपका केबल में जो आपका जो लोड आता है, वो आपका डेक से ही आता है। सबसे पहले आपका जो व्हीकल मूव करेगा, वो डेक के ऊपर मूव करेगा। देन उस व्हीकल का लोड आपका डेक से आपका सस्पेंडर में ट्रांसफ़र होगा। पहले डेक में आएगा देन आपका सस्पेंडर में जाएगा एंड देन आपका सस्पेंडर्स जो है वो आपका केबल में ट्रांसफ़र कर देंगे right and then cable further आपका फाउंडेशन में ट्रांसफ़र कर देगा राइट तो इसमें क्या होता है, आपका जो आपको एक व्हीकल का लोड देखा होगा कि आपका डेक में एक 50 किलोमीटर का व्हीकल मूव कर रहा है या फिर एक 50 किलोमीटर का लोड आपका डेक पे कहीं पर है। तो ड्यू टू दैट लोड आपका केबल में क्या लोड आ रहा होगा एंड क्या केबल में टेंशन आ रहे होंगे, है ना? तो वो आपको निकालना पड़ता है राइट तो इसमें क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट तरीके से आएगा। आपको एक लोड दिया होगा जो डेक पे लग रहा होगा आपका, ना कि केबल में। अभी तक जो हमने क्वेश्चन किए थे उसमें आपका केबल में एक लोड लग रहा था एंड देन आपने उससे टेंशन कैलकुलेट किया था। इन केसेस में क्या होगा आपका, आपको डेक में लोड गिवन होगा एंड देन आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा कि क्या केबल में कितना लोड आ रहा है एंड देन केबल में टेंशन कितना आएगा due to that load right तो इसको एनालाइज करने से पहले हम क्या करते हैं आपका, इसका इक्विलिब्रियम चेक कर लेते हैं, जो आपका ये suspension bridge है इसका इक्विलिब्रियम चेक कर लेते हैं। तो आपके यहाँ पे दो पार्ट दिख रहे हैं, आपका एक केबल है और एक आपका डेक है राइट तो हम क्या करते हैं, इन दोनों का ही अलग अलग इक्विलिब्रियम चेक करते हैं। तो फॉर दैट हम क्या करेंगे, आपका एक सेक्शन कट कर देंगे और सेक्शन की जो पोजीशन होगी वो कुछ इस तरीके से होगी। मैंने आपका एक हॉरिजॉन्टली सेक्शन कट कर दिया है सस्पेंडर्स के थ्रू, क्लियर है? इस सस्पेंडर, इस सेक्शन से क्या होगा, आपका जो केबल है वो अपवर्ड डायरेक्ट आपके अपवर्ड साइड में है एंड जो डेक है आपका वो डाउनवर्ड साइड में है। तो केबल एंड डेक आपके दोनों ही अलग हो गए, हम दोनों का ही इक्विलिब्रियम अलग से बना सकते हैं ना, आपका फ्री बॉडी डायग्राम दोनों का बना सकते हैं, ठीक है। तो इन दोनों का फ्री बॉडी डायग्राम आपको नेक्स्ट यहाँ पे नेक्स्ट डायग्राम में शो हो रहा है, ठीक है।
तो इससे क्या हो रहा है आप देखते हैं सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले आप इसकी मैकेनिज्म को समझना कि कौन-कौन से फोर्सेस जनरेट होंगे आपके, एंड then कौन-कौन से फोर्सेस आपकी केबल में आएंगे, कौन से डेक में आ रहे होंगे, राइट। तो सबसे पहले हम आपका एक क्या करते हैं, एक लोड ले लेते हैं, एक व्हीकल लोड ले लेते हैं, ठीक है, जो आपका डेक के ऊपर मूव कर रहा है। तो यहाँ पे आपका दिख नहीं रहा है, मैं आपको बना रहा हूँ, देखिए आपका ये रेड कलर का हमने यहाँ पे एक व्हीकल का लोड बना दिया है, एक यूनिट लोड है या फिर इसको हम कुछ भी वैल्यू दे सकते हैं जो कि आपका डेक पैक कर रहा है at a distance of alpha L, right. यहाँ पे आप डिस्टेंस कुछ भी ले सकते हो, हम केवल एज्यूम करने के लिए हमने अल्फा एल ले लिया है, ठीक है। ये कोई कंपलसरी नहीं कि आपको अल्फा एल ही लेनी चाहिए, आप कुछ भी ले सकते हो। हमने अल्फा लेके हमें ये फ़ायदा हो रहा है कि हमें यहाँ से रिएक्शन मिल जाएगी easily in terms of alpha. तो हमने आपका एक यूनिट लोड लिया है at a distance of alpha L, and due to that load आपका डी एंड एफ में दो वर्टिकल रिएक्शंस आएगी, that is V D and V F. And अगर आपको रिएक्शंस निकालने आती है ईजिली आप निकाल सकते हो with the help of equilibrium equation. तो जब आप उनको निकालोगे तो आपकी वो कैसे कितनी कितनी वैल्यू आएगी आपकी, वी एफ जो आपका आएगा वो अल्फा आएगा एंड जो वी डी आएगा आपका वो वन माइनस अल्फा आएगा, ठीक है। ये आप कैलकुलेट कर सकते हो। देखो ये डेरिवेशन है इसलिए हमने अल्फा लिया है। पेपर में आपका जब क्वेश्चन करोगे आप तो आपको वहाँ पे अल्फा वगैरह नहीं गिवन होगा, आपको वैल्यूज गिवन होगी टू थ्री समथिंग, तो आप वहाँ पे रिएक्शंस निकाल सकते हो ईजिली। ऐसा आपने सिंपल सपोर्टेड बीम में निकाला है, सेम प्रोसीजर यहाँ पे फॉलो होगा। तो ड्यू टू दिस लोड आपका डी एंड एफ में दो वर्टिकल रिएक्शंस आएगी, राइट। अब आपका ड्यू टू दिस लोड, जो आपका ये वर्टिकल लोड है, आपका ये लोड ट्रांसफर होगा कहाँ पर, सस्पेंडर्स में ट्रांसफर होगा, और ये लोड आपका इक्वली ट्रांसफर होगा हर एक सस्पेंडर पे। सभी को समझ में आया कि आपका जो ये लोड है वो सस्पेंडर्स में ही ट्रांसफर होगा, सस्पेंडर ही कैरी करेगा, और जो आपका ये लोड है भले ही आपका टेन ट्वेंटी कितनी भी वैल्यू है इसकी, ये आपका इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा हर एक सस्पेंडर में इक्वली, राइट। तो उस इक्वल लोड को हम मान लेते हैं पी मान लेते हैं। हमने एज्यूम कर लिया कि पी इंटेंसिटी का लोड आपका सस्पेंडर्स में ट्रांसफर हो रहा है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है सस्पेंडर्स में आपका हर एक जगह पे आपका ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में एक लोड दिख रहा है पी की वैल्यू का, right. And this P is the intensity of load. P की वैल्यू यूनिट क्या है आपकी, kilonewton per metre, right. Suspenders आपके काफ़ी ज़्यादा नंबर पे हैं, काफ़ी ज़्यादा। देखो हम इसको यूडीएल क्यों मानते हैं, यूडीएल हम एज्यूम करते हैं, एक्चुअल में आपका केबल में यूडीएल एक्ट नहीं करता है, आपके पॉइंट लोड ही एक्ट करते हैं आपके केबल में, है ना। आपको दिख रहा होगा आपके केबल में पॉइंट लोड एक्ट कर रहे हैं ड्यू टू सस्पेंडर्स।
नंबर ऑफ़ सस्पेंडर्स लगे हैं आपके तो हर एक सस्पेंडर में लोड लग रहा होगा तो आपके नंबर ऑफ़ पॉइंट लोड लग रहे हैं। बट सस्पेंडर्स का नंबर काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा नंबर में सस्पेंडर्स आपके लगे हैं तो हम उसको एज्यूम कर लेते हैं कि आपका केबल में क्या लग रहा है, एक यूडीएल लग रहा है, एक यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लग रहा है, जिसकी इंटेंसिटी क्या है पी है राइट तो यहाँ पे हमने आपका पी इंटेंसिटी का लोड आपका ट्रांसफ़र हो रहा है due to this external load जो आपका ये पॉइंट लोड एक्ट कर रहा है या फिर कोई भी लोड एक्ट कर रहा है, इससे आपका सस्पेंडर्स में पी इंटेंसिटी का लोड ट्रांसफ़र हो रहा है राइट तो जो आपकी केबल है, वहाँ पे आपको एक डाउनवर्ड यूडीएल मिल रहा है पी इंटेंसिटी का, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। क्लियर है? तो आपको केबल में पी इंटेंसिटी का यूडीएल मिल रहा है due to the external loads on deck right तो अब due to this UDL of intensity P आपका केबल्स के एंड में दो रिएक्शंस आएगी, जो हम निकालते ही हैं, एक वर्टिकल रिएक्शन होती है और एक कैसी होती है आपकी? एक हॉरिजॉन्टल रिएक्शन होती है। तो आपको एक वी ए मिलेगा एंड एक वी बी मिलेगा राइट और एक आपको वी बी मिलेगा, है ना? अगर मैं आपसे कहूँ कि V A and V E B की वैल्यू निकालो तो आप इजीली निकाल सकते हो। केवल में आपका लोड एक्ट कर रहा है, एक यूडीएल एक्ट कर रहा है ऑफ़ इंटेंसिटी पी तो ड्यू टू this UDL आपके जो वर्टिकल रिएक्शन आएगी केबल में, वो कितनी आएगी? हमने आपका पढ़ा था, ये आपका जो यूडीएल होगा वो आपका दोनों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो वी ए आपका आएगा पी एल बाई टू है ना? यूडीएल का टोटल लोड कितना होगा आपका? पी इंटू एल होगा। ड्यू टू यूडीएल आपका टोटल लोड कितना आता है? इंटेंसिटी मल्टीप्लाई बाय डिस्टेंस तो पी इंटू एल आपका टोटल लोड होगा। तो आपका हाफ़ वो वी ए में जाएगा और हाफ़ कहाँ पे आएगा? वी बी पे आएगा। तो वी बी भी आपका कितना होगा? पी एल बाई टू हो जाएगा। क्लियर है? कैसे निकालेंगे हम रिएक्शंस एट here ठीक है तो V A and V B की वैल्यू कितनी मिल रही है आपको? पी एल बाई टू मिलेगी, है ना? Where P is the intensity of UDL that is acting on cable यहाँ तक सभी को क्लियर है, एक बार मुझे कंफर्म कर दो तब मैं आगे बढ़ूँगा, क्योंकि यहाँ तक अभी केवल जनरल था। अब हम कैसे इक्विलिब्रियम मेंटेन करेंगे, कैसे आपका मूवमेंट्स निकालेंगे, वो समझेंगे। तो यहाँ तक कहाँ पे कौन सी रिएक्शन आ रही है, सभी को क्लियर है?
सर जो अपर पार्ट है ए और बी
हाँ।
वहाँ भी सर ये ए और बी सपोर्ट्स हैं।
ये आपकी केबल के एंड से, केबल आपको कहीं ना कहीं पे अटैच होगा टावर के स्टार्टिंग ऊपर पे।
यस सर
हाँ तो वहाँ के एंड से आपकी।
यूडीएल के कारण आया है ना पीएल बाई टू
हाँ हाँ ये यूडीएल के कारण आया। आपके केबल में केवल यूडीएल एक्ट कर रहा है पी पी बाय पी वाला इंटेंसिटी का, ठीक है? आपका जो केबल है, वहाँ पे कोई भी नीचे जो एक्सटर्नल लोड्स लग रहे हैं, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। आपका केबल में यूडीएल ही एक्ट करेगा हमेशा, है ना? क्योंकि सस्पेंडर्स में आपका इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा लोड और सस्पेंडर्स ही आपका केबल में ट्रांसफ़र करेगा in the form of UDL तो केबल में आपका हमेशा चाहे आपका एक्सटर्नल लोड कुछ भी गिवन हो, आपका केबल में हमेशा यूडीएल आएगा इंटेंसिटी उसकी पी होगी and due to that UDL आपका केबल्स के एंड में जो वर्टिकल रिएक्शन मिलेगी आपको पी एल बाई टू मिलेगी, है ना? यहाँ तक आई होप आपको सबको क्लियर होगा राइट तो अब हम आपका बात कर लेते हैं इक्विलिब्रियम ऑफ़ डेक की बात कर लेते हैं, ठीक है? आपको डेक का इक्विलिब्रियम चेक करना पड़ेगा, डेक में कौन कौन से लोड आ रहे हैं वो आपको देखने पड़ेंगे, है ना? तो मुझे बताओ सबसे पहले डेक में अगर मैं किसी भी पॉइंट पे मोमेंट लेता हूँ तो मुझे कौन कौन से लोड कंसिडर करने पड़ेंगे? अगर आपको नहीं पता तो ध्यान से देखना है यहाँ पर, ठीक है? In the case of deck आपको कौन कौन से लोड दिख रहे हैं? ध्यान से नोट करना, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ। फोर्सेस इन डेक कौन कौन से मिल रहे हैं, है ना? आप मोमेंट लोगे तो आपको फोर्सेस पता होना चाहिए कौन कौन से आ रहे हैं। सबसे पहले आपको एक वी डी मिल रहा है, एक आपको वी एफ़ मिल रहा है ना, वर्टिकल रिएक्शन जो आपको डेक में दिख रही है। देन आपका एक एक्सटर्नल लोड होगा जो भी आपका एक्ट कर रहा होगा, जैसे यहाँ पे आपका एक पॉइंट लोड एक्ट कर रहा है, यूडीएल एक्ट कर रहा है, राइट? तो आपका एक एक्सटर्नल लोड आपको देखने को मिलेगा, राइट? ये तीन तो आपको देखने को मिल ही रहे हैं। इसके अलावा जो आपके सस्पेंडर्स यहाँ पर लगे हैं, इनमें भी आपका एक अपवर्ड फोर्स मिल देखने को मिलेगा पी इंटेंसिटी का, है ना? सस्पेंडर्स भी आपके डेक में ही अटैच्ड हैं, तो सस्पेंडर में आपका अपवर्ड डायरेक्शन में एक पी इंटेंसिटी का यूडीएल दिखने को देखने को मिलेगा। ड्यू टू सस्पेंडर्स आपका डेक में एक अपवर्ड डायरेक्शन में एक यूडीएल मिल रहा है। तो क्लियर है ये? ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। सस्पेंडर्स के कारण आपको एक यूडीएल मिल रहा है
सर समझ में नहीं आ रहा है ये वाला।
ऑफ़ पी इंटेंसिटी, ठीक है, समझ लेते हैं इसको। देखो बेटा, जैसे आपने हमने ट्रस में देखा था, ट्रस में हम जब आपका एक लाइन खींचते हैं बीच में, मैंने यहाँ पे आपका एक सेक्शन खींचा है ना, तो जो सस्पेंडर्स हैं आप इसको एज्यूम कर सकते हो ट्रस मेंबर्स हैं। तो अगर आपका वो ऊपर आपका इंटेंसिटी पी का यूडीएल दे रहा है तो नीचे की तरफ़ भी तो देगा ना, नीचे भी तो आपके सस्पेंडर्स एक्ट कर रहे हैं, डी आपके अटैच हैं यहाँ पर डेक पे। तो ये जितने भी आपके सस्पेंडर्स एक्ट हैं इसमें आपका एक पी इंटेंसिटी का फोर्स है, ये सभी को क्लियर है?
देखो हाँ या ना बोलना, ठीक है? मैं आपको लाइंस बोलूँगा, आप बताना कि आपको क्लियर है कि नहीं क्लियर है। सस्पेंडर्स आपके केबल में भी अटैच हैं और डेक में भी अटैच हैं, है ना? केबल को डेक से कनेक्ट करते हैं। तो मैंने आपका बीच में एक सेक्शन काटा है सस्पेंडर्स के, राइट? और सस्पेंडर्स में आपका अगर केबल में आपको सस्पेंडर्स पी इंटेंसिटी का यूडीएल दे रहा है तो वही सस्पेंडर आपका डेक से डेक में भी आपका पी इंटेंसिटी का यूडीएल देगा। तो डेक में भी आपको एक सस्पेंडर मिलेगा जिसकी आपकी इंटेंसिटी पी है। अब ये यूडीएल की इंटेंसिटी हमने अपवर्ड डायरेक्शन में क्यों ली है इसको समझ लेते हैं, है ना। आपका केबल में हमने इसका डाउनवर्ड डायरेक्शन में लिया है और डेक में आपका अपवर्ड डायरेक्शन में लिया है। ऐसा क्यों लिया है, इसका काफ़ी बेसिक सा चीज़ है, मैं आपको पहले भी बताया था, आपके जब हमने ट्रस पढ़ा था तब भी हमने देखा था इसको कि इस सस्पेंडर्स में आपका क्या आ रहा होगा, टेंशन आ रहा होगा। सभी को क्लियर होगा क्योंकि आपका सस्पेंडर जितने भी हैं उसमें कौन सा इंटरनल फोर्स आएगा, आपका टेंशन आएगा, राइट? क्योंकि आपका जो एक्सटर्नल लोड है वो नीचे की तरफ लग रहा है तो आपके सस्पेंडर टेंशन टेंस होंगे। केबल में भी आपका टेंशन आता है, तो यहाँ पे आपका कंप्रेशन नहीं आ रहा है, टेंशन आ रहा है। और टेंशन की मैंने आपको एक बात बताई थी, टेंशन आपका अगर हम एक फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं तो टेंशन अगर आपका फोर्स बनाना है तो आपका हमेशा क्या बनता है, वो आपका अवे फ्रॉम द पॉइंट बनता है। बताया था मैंने आपको ये, राइट? और कंप्रेशन कैसा बनता है आपका, टुवर्ड्स द जॉइंट बनता है। क्लियर है? तो जो आपके यहाँ सस्पेंडर्स हैं, जब आपके वो डेक में कनेक्ट हैं तो डेक से आपके अवे फ्रॉम द जॉइंट बन रहा है आपका फोर्स पी वाला, है ना। और सिमिलरली अगर आप केबल की बात करें तो केबल में भी आपका अवे फ्रॉम द केबल बन रहा है सस्पेंडर फोर्स। तो जो आपके सस्पेंडर्स है उसमें आपका यूडीएल एक्ट कर रहा है पी इंटेंसिटी का, तो वो आपका डेक में भी कनेक्टेड है, तो उसको भी हम इन, आपका इंक्लूड करेंगे। अब क्लियर है सभी को? फटाफट से मुझे बताओ।
Sir Yes sir.
Yes sir.
हाँ, तो ये हो गया आपका सस्पेंडर यूडीएल ऑफ पी, ठीक है। एक लास्ट फोर्स आपका एक और आता है, दैट इज वी ए. जो आपका वी ए है पी एल बाई टू, ये आपका इस लाइन के अलोंग लग रहा है, जो आपके इसके नीचे टावर है जो भी है, है ना। तो ये आपका अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है ए पॉइंट पे, तो आप इसके नीचे आपके डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, राइट। तो आपको ये P by P L by two यहाँ पे नीचे की तरफ भी मिलेगा डी पे, और एफ पे भी मिलेगा।
सर वो तो पॉइंट ए पे लग रहा है ना P L by two.
हाँ तो बेटा ए और डी कनेक्टेड है ना आपस में, हमने लाइन खींची है बट आपस में तो कनेक्टेड ही है, है ना। ए और डी किसी ना किसी चीज़ से कनेक्टेड होंगे आपस में, तो अगर ए पे कोई फोर्स लग रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में तो उसका कुछ ना कुछ रिएक्शन डी पे भी आएगा ही।
Yes.
क्लियर है आप? A and D and B and F आपस में कनेक्टेड है किसी ना किसी चीज़ से।
Yes sir.
तो अगर आपका ए पे कोई भी वर्टिकल फोर्स लग रहा है तो उसका कुछ ना कुछ रिएक्शन आपका डी पॉइंट पे आएगा, तो आपका वो सेम ही आएगा। तो पी एल बाई टू आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपको एक फोर्स मिल रहा है, राइट। तो इस सस्पेंडर का जो इंटेंसिटी है वो आपका अपवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है, क्लियर, इसका ध्यान रखना। और आपका जो पी एल बाई टू मिल रहा है at both ends, at D and F, right, एक आपका ये भी आपको मिल रहा है। और इसका जो डायरेक्शन है वो क्या है आपका, डाउनवर्ड रहेगा। तो देखो आपके पास पाँच लोड हैं जो आपको डेक में मिल रहे हैं, V D, V F, external loads, suspenders मिल रहा है, एक आपको पी एल बाई टू मिल रहा है डी एंड एफ में डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो to analyse the forces in deck आपको ये पाँच छः फोर्सेस कनेक्ट आपको कंसिडर करनी पड़ेगी, क्लियर है। तो मैं इस डेक को यहाँ पे नीचे बनाता हूँ और इसमें आपके सारे लोड को बना देता हूँ, ठीक है। केवल डेक का इक्विलिब्रियम वहाँ पे थोड़ा अजीब सा हो रखा है, मैं नीचे बना के देखता हूँ कि आपका अगर हम सिंप्लीफाइड करें इस डेक को तो वो किस तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो अगर आपका ये डेक है आपका, राइट, और इस डेक में आपके तीन हिंज है, एक आपका डी पे है, एक आपका एफ में है और एक आपका सेंटर पे है, ठीक है। इनके नाम दे देता हूँ मैं आपको यहाँ पर, ये डी है, ये एफ है और ये ई है, ठीक है। तो इनमें कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं सभी को बना देते हैं। सबसे पहले आपका डी पे एक वर्टिकल फोर्सेस लग रहा है और एक आपका एफ पे वर्टिकल फोर्स लग रहा है। This is V D and this is V F, okay. V D and V F मैंने बना दिया आपका। फिर आपका कोई एक्सटर्नल लोड्स लग रहे होंगे यहाँ पर कुछ इस तरीके से, मैंने आपके दो एक्सटर्नल फोर्सेस बना दिए हैं, ठीक है। इनके वैल्यू कुछ भी हो सकती है, आप टेन ट्वेंटी कुछ भी मान सकते हो, क्वेश्चन में आपको गिवन होगी, राइट। देन आपका एक suspender UDL of P, suspender के कारण आपका एक यूडीएल एक्ट कर रहा होगा डेक पे, तो ड्यू टू दिस आप समझ लो कि आपका डेक में एक यूडीएल एक्ट कर रहा है। तो यूडीएल पर आपका डायरेक्शन क्या है, यूडीएल की अपवर्ड डायरेक्शन में है, तो आपको वो यूडीएल कुछ इस तरीके से एक्ट कर रहा है, मतलब डाउनवर्ड से ऊपर की तरफ लग रहा है ऐसे, है ना, मतलब इसके जो डायरेक्शन है वो अपवर्ड डायरेक्शन में है, क्लियर है। अगर मैं इसको ऊपर बनाता तो वो आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में हुआ था, मैंने इसको बीम के नीचे बनाया, दैट मीन्स आपका वो अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। और इसकी जो इंटेंसिटी है वो कितनी है, पी है, पी किलो न्यूटन पर metre, right. आपको एक यू, एक वाला यूडीएल कंसिडर करना पड़ेगा। And the last is P L by two at D and F में, ठीक है। तो आपको लास्ट में एक पी एल बाई टू भी मिल रहा है डी पॉइंट पे एंड एफ पॉइंट पे, दोनों जगह आपको पी एल बाई टू का एक फोर्स मिल रहा है, right, P L by two, और यहाँ पे भी आपका पी एल बाई टू। ये आपको फोर्सेस मिल रहे हैं ऑन डेक पे। देखो यही समझना इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं, इसको आपको हमेशा ध्यान में रखना है। फिर आप एनालाइज करोगे तो आपकी कभी भी क्वेश्चन में गलती नहीं होगी, है ना। और जब आप बुक में पढ़ोगे तो बुक में भी आपको यही ध्यान में रख के करना है, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। अब हम आपका इक्वेशन बनाना स्टार्ट करें, इक्वेशन करें कहीं पे, मोमेंट निकालना स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं आपका,
यस सर।
ठीक है। तो in order to find out P की वैल्यू, तो यहाँ पे पी आपका अननोन है, राइट, पी अननोन है आपका यहाँ पर, तो पी की वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी, क्योंकि आपको पी की वैल्यू जब आप निकालोगे तभी आप केबल में टेंशन निकाल पाओगे। केबल का टेंशन का फॉर्मूला क्या होता है, वी ए और एच का स्क्वायर अपॉन अंडर रूट, है ना, अंडर रूट वी का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर, तभी आपको टेंशन मिलता है। तो वहाँ पे आपको वी ए निकालने के लिए आपको पी की वैल्यू पत-, पता होनी चाहिए। तो पी निकालना आपका सबसे पहला काम होगा। Step one is to find out P. तो पी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, आपका जो ये ई पॉइंट दिख रहा है, ई में आपका एक हिंज है और हिंज में आपका मोमेंट क्या होता है, ज़ीरो होता है। तो यहाँ पे आपका हम मोमेंट एट हिंज की इक्वेशन लिखेंगे। तो moment at hinge that is E will be equal to zero, right, ठीक है। अब मोमेंट निकालने से पहले आपको थोड़ी डिस्टेंसेस पता होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे आपका डिस्टेंसेस एज्यूम कर लेता हूँ, है ना। डिस्टेंस हमने ऑलरेडी एज्यूम कर रखी है। From D point to D point to F point आपको डिस्टेंस कितनी गिवन है, कैपिटल एल गिवन है, राइट। और जो आपका ये ई पॉइंट है ये क्या है, मिड पॉइंट है आपका, राइट। तो ये आपका एल बाई टू होगी यहाँ से लेके एफ तक। चलिए फिर इक्वेशन बनाते हैं आपका एट ई पॉइंट पे। तो मैं इक्वेशन जो बना रहा हूँ मैं आपका, वो मैं आपका क्या कर रहा हूँ, राइट हैंड साइड देख के बना रहा हूँ। तो मैं ई के राइट हैंड साइड जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं उनकी इक्वेशन लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ई के राइट हैंड साइड कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं, सबसे पहले आपका वर्टिकल रिएक्शन एट एफ है ना, और इसकी डिस्टेंस कितनी होगी आपकी ई तक, L by two, right, L by two होगी इसकी डिस्टेंस। देन आफ्टर दैट कौन सा फोर्स मिल रहा है आपको, पी एल बाई टू मिल रहा है एक, है ना। तो पी एल बाई टू आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। हमने वी एफ को पॉजिटिव ले लिया है, मतलब अपने अपवर्ड फोर्सेस को पॉजिटिव ले लिया है, तो हम डाउनवर्ड को नेगेटिव लेंगे। तो पी एल बाई टू आपको नेगेटिव है आपका, P L by two, this is force, and P L by two की डिस्टेंस कितनी है, ये भी आपकी डिस्टेंस कितनी है, एल बाई टू ही है, राइट। देन आपका एक मिल रहा है ट्वेंटी किलोन्यूटन का डाउनवर्ड फोर्स, तो डाउनवर्ड हमने नेगेटिव ले रखा है तो ट्वेंटी को नेगेटिव ही लेंगे, एंड ट्वेंटी की डिस्टेंस हम एज्यूम कर लेते हैं, एक्स मान लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। वो आपको गिवन होगी क्वेश्चन में, तो एक्स इज नोन, ठीक है, एक्स आपका नोन नहीं है, हमने यहाँ पे इसको एक्स मान लिया, ये आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, राइट। तो वी एफ हो गया आपका, पी एल बाई टू हो गया, ट्वेंटी हो गया, फाइनली आपका बच रहा है यूडीएल बच रहा है, यूडीएल जो आपका सस्पेंडर के कारण लग रहा है, ठीक है। तो यूडीएल की जो डायरेक्शन है वो आपकी अपवर्ड डायरेक्शन है, तो दैट, दैट इज आपका ये पॉजिटिव होगा। एंड यूडीएल कैसे निकालते हैं आपका, सबसे पहले हम इसका टोटल लोड निकालना पड़ेगा, तो पी इसकी इंटेंसिटी है एंड ये आपका एक्ट कर रहा है एल बाई टू डिस्टेंस तक, एल बाई टू डिस्टेंस तक। तो जो आपका यूडीएल के कारण टोटल लोड होगा वो P multiply by L by two होगा, क्लियर है सभी को। और आपका ये यूडीएल का जो टोटल लोड होगा वो एक्ट कहाँ पे कर रहा होगा, इसका टोटल लोड का इंटेंसिटी कहाँ पे एक्ट कर रही होगी, इसके मिड पॉइंट पे एक्ट कर रही होगी।
एल बाई फोर।
हाँ बिल्कुल, तो वो आपका एक्ट कर रहा होगा एल बाई फोर पे एक्ट कर रहा होगा एंड मल्टीप्लाई बाय जीरो, राइट। तो देखो यहाँ से आपको देखो इस इक्वेशन में आप एक बार चेक करो, वी एफ आप निकाल सकते हो, ठीक है, वी एफ आपका ऑलरेडी आप कैलकुलेट कर सकते हो, कैसे कर सकते हो वो आपका मैं क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है, क्वेश्चन करेंगे तब दिखा दूंगा कोई वी एफ कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो वी एफ इज नोन, आपको एक्स भी पता है, ठीक है, एंड आपका यहाँ पे एल की वैल्यू भी पता है, केवल आपका यहाँ पे पी अननोन है, तो पी की वैल्यू आप इस इक्वेशन से कैलकुलेट कर सकते हो। चलिए ठीक है, पी आपका निकल जाएगा यहाँ से और पी ही आपका इंपॉर्टेंट होता है। देन पी की हेल्प से आप क्या निकाल सकते हो, आप केबल में जो आपके ये वर्टिकल रिएक्शंस आ रही है एंड हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आ रही है इसको निकाल सकते हो। एच का फॉर्मूला आपको पता है, in case of, in case of UDL आपका एच का फॉर्मूला क्या होता है, H is equal to P L square by eight D, है ना, यही होता है P L square by eight D. ये हमने आपका ऑलरेडी डिराइव किया था in the case of UDL, है ना। तो यहाँ से आप एच निकाल दोगे एंड वी ए कितना होगा आपका, पी एल बाई टू होगा, राइट। तो पी निकलते ही आपके दोनों निकल जाएंगे, V A and H, and then आप इससे फाइनली कैलकुलेट कर सकते हो टेंशन, राइट। और टेंशन क्या होता है आपका, अगर आप टी ए कैलकुलेट कर रहे हो तो T A will be equal to under root of.
V A square plus H square, right. तो आफ्टर कैलकुलेशन ऑफ पी आप cable में टेंशन इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर है? ठीक है, एक क्वेश्चन आपका ये आता है कि आपका cable में टेंशन पूछेगा। दूसरा क्वेश्चन आपसे वो पूछ सकता है कि आपको डेक में एक सेक्शन दे देगा, बोल देगा कि आपका जो ये डेक है इसके 30 metre distance from left support आप moment and shear force calculate करके दिखाओ हमको। लेट सपोज हम मान लेते हैं कि उसने कह दिया आपका कि डेक है जो आपका उससे लेफ्ट हैंड साइड से 20 मीटर की डिस्टेंस पे आप moment and shear force calculate करके बताओ, राइट। तो मतलब समझ लो आपको यहाँ पे एक सेक्शन दे दिया, तो यहाँ पे आपको moment and shear force calculate करना है। तो अगर आपको ये लोडिंग पता है तो फॉर this loading आप इसको as a simply supported beam की तरह इस यहाँ पर bending moment and shear force calculate कर सकते होंगे, I hope, है ना। आपको हाँ, एट एनी सेक्शन आपका bending moment and shear force पूछ सकता है, तो उसके लिए कोई अलग से तरीका नहीं है। जैसे हमने आपका ई पे हमने मोमेंट निकाला है वैसे ही आप सेक्शन पे भी निकाल सकते हो, है ना। आप सेक्शन पे लेफ्ट हैंड साइड या फिर राइट हैंड साइड आपकी मर्जी है, आप लेफ्ट हैंड साइड कंसिडर करना और जितने भी सारे फोर्सेज लग रहे हैं सभी को कंसिडर करना और उससे मोमेंट निकाल देना, तो आपका वैल्यू आ जाएगा। क्लियर है? ये आपका जो तरीका था ये सिंप्लीफाइड वर्जन था, ठीक है, जो हमने आपका ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पहले, है ना, जो हमने सो में भी पढ़ा है। इसमें कोई आपका एक्स्ट्रा कंसेप्ट यूज़ नहीं हुआ है, है ना। हमने आपका केवल इक्विलिब्रियम यूज़ किया है, सारे फोर्सेस इंक्लूड किए हैं एंड then आपका वहाँ से मोमेंट कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी की हेल्प से आपका हम एक क्वेश्चन कर लेते हैं, तब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एंड उस क्वेश्चन को करने के बाद हम बात करते हैं कि हम हमारा बुक में कैसे सॉल्व किया है इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो फटाफट से एक क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस तरीके का क्वेश्चन आपको मिलेगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन में लिखा है आपका the three hinge stiffening girder of a suspension bridge of 100 metre span subjected to two point loads of 10 kilonewton each placed at 20 meter and 40 meter respectively from the left hand hinge. Determine the bending moment and shear force in the girder at section 30 meter from each end. Also determine the maximum tension in the cable which has a central dip of 10 meter. तो देखो यहाँ पर आपको केवल दो लोड गिवन है डेक पे, 10 का और 20 का, नहीं दो ही, दोनों टेन के हैं और उसकी डिस्टेंस अलग अलग है, ठीक है। एंड बाकी डिटेल्स गिवन है आपको और आपको वही करना है, आपको cable में टेंशन निकालना है और आपको bending moment and shear force निकालना है girder पे at section 30 metre from each end, दोनों साइड से आपको 30 मीटर पे निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले इसका डायग्राम कर लेते हैं, ठीक है। ठीक है, ये इसका डायग्राम है, आपको देखो यहाँ पे cable दिख रहा है, अब यहाँ पर फटाफट से इसकी वो देख लो, आपको जो गिवन चीज़ें हैं, देखो इसकी लेंथ गिवन है हंड्रेड मीटर, है ना, यहाँ पे आपकी मेंशन है हंड्रेड मीटर। केबल का जो सेंट्रल डिप है आपको वो गिवन है, यहाँ पे जो सेंटर में जो आपको डिप मिलता है ये आपको गिवन है टेन मीटर गिवन है, ठीक है। डायग्राम में शो नहीं किया है और ये टेन मीटर है, ठीक है। एंड आपको डेक में दो लोड मिल रहे हैं, टेन एंड टेन, दो टेन टेन के मिल रहे हैं दो लोड, और उनकी डिस्टेंस कितनी कितनी है, twenty metre and forty metre from left end hinge. तो यहाँ पे आपको देखो दो लोड दिख रहे हैं, एक टेन का यहाँ पे दिख रहा है ट्वेंटी मीटर के डिस्टेंस पे, और दूसरा दिख रहा है आपको फोर्टी मीटर के डिस्टेंस में भी दिख रहा है, है ना, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी, तो दो लोड दिख रहे हैं। एंड फॉर दिस कंडीशन आपको एक तो केबल में टेंशन निकालना है और दूसरा आपको bending moment and shear force निकालना है at section thirty metre from each end, right. तो फटाफट से सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा जो स्टेप होगा, स्टेप नंबर वन, वो होगा आपका vertical reaction at D and F calculate करेंगे। तो स्टेप वन क्या होगा हमारा, V D and V F calculate करना, ठीक है। इसका ध्यान रखना आप लोग, स्टेप वाइज आप फॉलो करते हो तो आपका ध्यान रहता है कि आपको क्या क्या करना है। तो for to calculate V D हम क्या करेंगे, आपका या तो हम डी पे मोमेंट ले लें या फिर हम आपका एफ पे मोमेंट ले लें। जैसे हम आपका सिंपली सपोर्टेड बीम में हम आपका हम रिएक्शन कैलकुलेट करते हैं, सेम आपको यहाँ पे ऐसे ही करना है। आप या तो डी पे मोमेंट ले लो या फिर एफ पे मोमेंट ले लो। मैं आपका क्या कर देता हूँ, डी पे मोमेंट ले रहा हूँ, ठीक है। तो M at D will be equal to zero, क्योंकि यहाँ पे हिंज है आपका, राइट। तो अगर मैं आपका डी पे मोमेंट ले रहा हूँ, ठीक है, इसको आप as a simply supported beam की तरह मोमेंट लेना। यहाँ पर आप क्या करोगे, अभी आप सस्पेंडर्स में जो फोर्सेज लग रहे हैं या जो पी एल बाई टू है उसको इंक्लूड नहीं करोगे। यहाँ पे आप as a simply supported beam की तरह लो इसको और इसका मोमेंट कैलकुलेट करो, ठीक है। तो डी के राइट हैंड साइड में आपके कौन कौन से फोर्सेज लग रहे हैं, एक आपका वी एफ है, वी एफ, और इसकी डिस्टेंस कितनी है आपकी, हंड्रेड है, राइट। देन माइनस आपका एक टेन का लोड है, टेन किलोटन का, टेन का लोड है, और उसकी डिस्टेंस कितनी है आपकी, एक बार आपकी फोर्टी है और दूसरे वाले टेन की डिस्टेंस कितनी है आपकी, दूसरे वाले की ट्वेंटी डिस्टेंस है, राइट। एंड बस इसके अलावा कोई और आपका लोड नहीं लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपका नोट करने वाली बात है कि यहाँ पे आपको सस्पेंडर्स का लोड इंक्लूड नहीं करना है, आप as a simple supported beam इसकी रिएक्शंस कैलकुलेट कर रहे हो। From this equation you can calculate V F easily. तो वी एफ आपका कितना आ जाएगा, वी एफ आपका आ जाएगा सिक्स न्यूटन आ जाएगा, ठीक है, राइट, क्लियर है। तो वी एफ आपका आ गया। देन आपको वी डी कैलकुलेट करना है, तो वी डी के लिए आप क्या कर सकते हो, चाहो तो आप मोमेंट ले लो एट एफ पे, या फिर आप summation F Y equal to zero use कर सकते हो, राइट। यहाँ से आपको मिल जाएगा V D plus V F will be equal to twenty, है ना, टेन प्लस टेन होगा, दो लोड लग रहे हैं आपके एक्सटर्नल, राइट। तो from this equation you can calculate V D, and V D की वैल्यू आपकी मिल रही है फोर्टीन किलो न्यूटन। देन आपको जो सेकंड स्टेप फॉलो करना चाहिए वो आपको फॉलो करना चाहिए पी कैलकुलेट करना फॉलो करना चाहिए, ठीक है, टू कैलकुलेट पी। देन आपका सेकंड स्टेप हम फॉलो करते हैं। देन आपका स्टेप टू जो होगा इज टू कैलकुलेट पी, है ना। पी क्या है आपका, जो इंटेंसिटी यूडीएल के ट्रांसफर हो रही है सस्पेंडर्स पे, राइट। तो टू कैलकुलेट पी हमने क्या बात करी थी आपकी, तो कैलकुलेट पी आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ई पॉइंट पे मोमेंट लेना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे हम आपका ई पॉइंट पे मोमेंट ले लेते हैं। Summation at E will be equal to zero, E will be equal to zero, right. तो ई पॉइंट पे आपको जो मोमेंट लेना है, तो ई के आप या तो लेफ्ट हैंड साइड देखो या फिर राइट हैंड साइड देखो। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड देख के फ़ायदा है क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में आपके दो लोड दिख रहे हैं, हमें टेन और टेन के, है ना, एक्सटर्नल लोड्स भी हैं, तो इक्वेशन आपकी थोड़ी बड़ी बन जाएगी। तो राइट हैंड साइड देखने में आपको फ़ायदा मिलेगा। तो राइट हैंड साइड में आपको कौन कौन से फोर्सेज हैं उनको हम लिख लेते हैं। सबसे पहले आपका फोर्स मिल रहा है आपको वी एफ मिल रहा है, ठीक है। वी एफ की वैल्यू कितनी है आपकी, डायरेक्ट मैं वैल्यू पुट कर देता हूँ इसकी, सिक्स वैल्यू है वी एफ की। एंड वी एफ की डिस्टेंस एट ई कितनी होगी, फिफ्टी होगी, है ना, hundred by two mid point है आपका। तो वी एफ को हमने पॉजिटिव माना है, दैट मीन्स अपवर्ड को हमने पॉजिटिव माना है एंड हम डाउनवर्ड को नेगेटिव मानेंगे। देन माइनस आपका जो पी एल बाई टू आपको वी एफ मिलेगा, है ना, जो आपका वी एफ में पी एल बाई टू नीचे आ रहा है, इसको लिखेंगे हम। तो पी की वैल्यू हमें निकालनी है तो पी एल बाई टू लिख दिया हमने इसको, ये आपका फोर्स है। और इसकी डिस्टेंस भी आपकी कितनी होगी, फिफ्टी होगी इसकी डिस्टेंस भी, क्योंकि ये भी आपका एफ पैक कर रहा है।
ठीक है। देन आपका कुछ, आपका कोई भी एक्सटर्नल लोड नहीं है ई के राइट हैंड साइड में, तो हम एक्सटर्नल लोड के कारण कोई भी मोमेंट नहीं लेंगे। नेक्स्ट आपका जो बचा है वो आपका सस्पेंडर्स में जो यूडीएल एक्ट कर रहा है वो बचा है, ठीक है। तो उसको भी हम आपका यहाँ पे मेंशन कर देते हैं, ओके। देन सस्पेंडर में जो आपका यूडीएल लग रहा है वो आपका अपवर्ड डायरेक्शन में है, दैट इज वाई हम इसको पॉजिटिव लेंगे। एंड ये आपका होगा P multiply by L by two, this is total load, and इसकी जो डिस्टेंस होगी वो आपकी होगी एल बाई फोर होगी, है ना। आपका सेंटर बैट कर रहा होगा ये, सेंटर इन द सेंस जो आपका ई से लेके एफ तक की डिस्टेंस है उसके सेंटर पे एक्ट कर रहा होगा, तो that is L by four equal to zero, right. अब इस इक्वेशन में आपको एल की वैल्यू गिवन है, है ना, केवल पी की वैल्यू अननोन्स है, तो आप यहाँ पे इजीली यहाँ से पी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। तो फिफ्टी बाई सिक्स कितना होता है, थ्री हंड्रेड होता है, माइनस यहाँ पे एल जो है आपका वो हंड्रेड है, तो हंड्रेड बाई टू कितना होगा आपका, फिफ्टी होगा, और फिफ्टी मल्टीप्लाई बाई फिफ्टी कितना होगा आपका, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा पी, है ना, प्लस तो इसे भी कैलकुलेट कर लेते हैं। एल बाई टू आपका कितना होगा, फिफ्टी होगा, एल बाई फोर आपका होगा ट्वेंटी फाइव, तो फिफ्टी मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी फाइव कितना होता है आपका, वन टू फाइव जीरो हो जाएगा, multiply by P equal to zero, right. यहाँ से आप पी की वैल्यू कैलकुलेट कर दो, ये आपका आएगा यहाँ पे माइनस ट्वेल्व फिफ्टी पी बचेगा इस तरफ, और राइट हैंड साइड में आपका हम माइनस थ्री हंड्रेड ले लेते हैं, माइनस से माइनस कट जाएगा तो आपका पी की वैल्यू आपको मिल जाएगी, P will be equal to point में आएगी आपकी ज़ीरो पॉइंट टू फोर आ रही है, ठीक है। इसकी यूनिट क्या होगी, किलो न्यूटन पर मीटर हो जाएगी। तो इस तरीके से आप पी को कैलकुलेट कर सकते हो, राइट। क्लियर है सभी को? सभी को क्लियर है यहाँ तक?
Yes sir.
ठीक है, तो ये था आपके जो आपने इनिशियल आपका वैल्यूज कैलकुलेट करनी है। अब आपको जो क्वेश्चन में पूछा है उसको कैलकुलेट करते हैं। दो चीज़ें पूछी है आपको क्वेश्चन में, एक आपको केबल में टेंशन पूछा है कि maximum tension in the cable निकालो, और दूसरा आपको पूछा है bending moment and shear force in the girder at section 30 metre from each end. आपको दोनों ही एंड से 30 मीटर के डिस्टेंस पे bending moment and shear force calculate करना है, राइट। तो पहले हम आपका केबल टेंशन निकाल लेते हैं, ठीक है। केबल टेंशन निकालना ईजी है, then bending moment shear force निकालते हैं क्योंकि उसमें थोड़ा टाइम लगने वाला है। देन आपका स्टेप थ्री जो है that is to calculate cable tension, ठीक है। केबल टेंशन निकाल लेते हैं। To calculate cable tension we have to calculate सबसे पहले वी ए एंड एच, है ना। तो सबसे पहले एच कैलकुलेट कर लेते हैं।
एच का फॉर्मूला आपको पता है, एच का फॉर्मूला क्या होता है? H is equal to P L square by eight D, है ना। तो पी की वैल्यू आपने अभी कैलकुलेट करी है zero point two four and L की वैल्यू कितनी है आपके पास, हंड्रेड वैल्यू है। तो फटाफट से निकालो इस वैल्यू को, आपको समझ में आ गया होगा। And eight multiply by D की वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन है, डी से आपका सेंट्रल डिप, डी क्या होता है, सेंट्रल डिप होता है, एंड इसकी वैल्यू टेन मीटर गिवन है आपको। तो इसको अगर आप कैलकुलेट करते हो तो आपको ये वैल्यू मिल रही है थर्टी मिल रही है आपको, ठीक है, थर्टी किलो न्यूटन। ओके, ये आपका एच हो गया। देन आप वी ए कैलकुलेट करते हो तो V A and V B दोनों आपके बराबर हैं आपस में, एंड ये आपके हैं P L by two, right. तो इसको आप फटाफट से कैलकुलेट कर लोगे। पी की वैल्यू आपको पता है कितनी है, ज़ीरो पॉइंट टू फोर है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड है ना, and divided by two, right. तो this will be equal to, ये आपका आ जाएगा, कितना आएगा आपका ये, ये आपका ट्वेल्व आ रहा है, ओके, ट्वेल्व किलो न्यूटन। तो आपने V A and H calculate कर दिया है, यहाँ से आप टेंशन निकाल सकते हो। आपका V A and V B दोनों ही इक्वल हैं, दैट मीन्स आपका T, T A and T B दोनों ही इक्वल होंगे। आपका tension at A point and B point दोनों ही आपके इक्वल होंगे, क्योंकि आपके V A and V B दोनों इक्वल हैं। और ये आपका जो होगा वो आपका होगा V A plus H, sorry ये आपके स्क्वायर्स में होते हैं, ठीक है। तो वी ए का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर का अंडर रूट है ना। तो आप इसको कैलकुलेट कर लोगे, आपको टेंशन की वैल्यूज मिल रही है थर्टी टू पॉइंट फोर, ये आपको मिलेगा thirty two point four kilo newton, right. इस तरीके से आप अपना केबल टेंशन को कैलकुलेट कर सकते हो ईजिली, ठीक है। Then the next case is to calculate bending moment and shear force at two section. दो सेक्शन आपको गिवन है। अगर आप डायग्राम में ध्यान से फोकस करते हो, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ।
ज़्यादा ही जूम हो गया, है ना? इतना सही है। तो आपको यहाँ पे दो सेक्शंस दिख रहे होंगे। एट थर्टी मीटर के डिस्टेंस पे आपको एक जी पॉइंट दिख रहा है यहाँ पर और आपको एक एच पॉइंट दिख रहा है। तो दोनों ही एंड से आपको थर्टी मीटर के डिस्टेंस पे bending moment and shear force calculate करना है, ठीक है? तो मैं आपको एक पॉइंट पे कैलकुलेट करके दिखा रहा हूँ, दूसरा पॉइंट आप खुद से कैलकुलेट कर लेना, ठीक है? मैं आपको जी पे कैलकुलेट करके दिखा रहा हूँ, ठीक है? जी पे। तो जी पे देखते हैं कैसे कैलकुलेट करते हैं। Step four will be to calculate bending moment, है ना? Bending moment and shear force at deck, right. तो bending moment and shear force निकालने से पहले मैं यहाँ पे बीम का एक छोटा सा आपका जो सेक्शन है उसका राइट हैंड देखो, यहाँ पे आपका जहाँ पे जी है, इस जी का लेफ्ट हैंड साइड में कंसिडर कर रहा हूँ, तो इसका लेफ्ट हैंड साइड का यहाँ पे एक डायग्राम बनाता हूँ, ठीक है, एक बीम। तो काफ़ी सिंपल तरीके से आपको कैलकुलेट करना है, जैसे आपने ई पे कैलकुलेट करा है वैसे ही आप कैलकुलेट करोगे यहाँ पर भी, ठीक है। ये आपका यहाँ पर वी डी है और ये आपका क्या है, पी एल बाई टू है। सबसे पहले आपको पॉइंट लिख देता हूँ यहाँ पर, ये आपका कौन सा पॉइंट है, डी पॉइंट है आपका ये, राइट। और ये आपका यहाँ पे जी पॉइंट है, ठीक है, जहाँ पे हमें सेक्शन निकालना है। तो जी की जो डिस्टेंस है यहाँ से लेके यहाँ तक, डी से लेके यहाँ तक, ये थर्टी मीटर गिवन है आपको, ठीक है। और जी से जस्ट पहले आपका एक लोड यहाँ पे लग रहा है, टेन का लोड लग रहा है, ठीक है, टेन किलोन्यूटन का। और इस टेन की आपकी जो डिस्टेंस है फ्रॉम डी पॉइंट ये ट्वेंटी गिवन है आपको, ठीक है। और वी डी की वैल्यू जो आपकी है ये आपने निकाल चुके हो, कितनी मिल रही है आपको, ये फोर्टीन मिल रही है। और यहाँ पे आपका ये जो ऊपर से लग रहा है नीचे वो पी एल बाई टू है, and P L by two की वैल्यू भी आप कैलकुलेट कर चुके हो, कितनी है आपकी, ट्वेल्व है, राइट। ये आपकी ट्वेल्व का लोड लग रहा है, राइट। यहाँ पे आपने सेक्शन कट करा है। और एक और लोड लग रहा है आपका, कौन सा लोड लग रहा है आपका, एक सस्पेंडेड के कारण जो आपका यूडीएल एक्ट कर रहा है यहाँ पर, है ना, विद इंटेंसिटी पी। ये आपका इंटेंसिटी है पी इंटेंसिटी का। तो इतने आपके लोड लग रहे हैं यहाँ पे, इसको आपको कंसिडर करना पड़ेगा। तो फटाफट से पहले आपका हम बेंडिंग मोमेंट निकालते हैं, बेंडिंग मोमेंट एट जी निकाल लेते हैं। This will be equal to, हमने आपका लेफ्ट हैंड साइड कंसिडर की है तो आपके यहाँ पे साइन कन्वेंशन सारे फॉलो होंगे। लेफ्ट हैंड साइड में क्या साइन कन्वेंशन होते हैं सब फॉलो करने पड़ेंगे आपको, ओके।
सबसे पहले आपका वीडी देखते हैं। सबसे पहले वीडी वीडी की वैल्यू कितनी है? 14 है। और इसकी डिस्टेंस जी तक कितनी है? 30 मीटर है। ओके वीडी आपका पॉजिटिव होता है क्योंकि आपका ये अपवर्ड डायरेक्शन में है, ठीक है? ये आपको साइन कन्वेंशन ऑलरेडी याद होंगे। देन माइनस आपका जो ऊपर से डाउनवर्ड लग रहा है पी एल बाई टू उसकी वैल्यू आपकी ट्वेल्व है और इसकी डिस्टेंस भी आपकी थर्टी होगी राइट देन आपका एक और लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में टेन टेन का तो माइनस टेन और इसकी डिस्टेंस कितनी होगी आपकी? टेन होगी राइट क्योंकि आपका डी से वो ट्वेंटी है तो जो डिस्टेंस बच रही है आपकी ये वाली, ये आपकी कितनी है? टेन है। देन आपका एक लास्ट जो लोड आपको मिल रहा है वो यूडीएल मिल रहा है पी इंटेंसिटी का एंड ये आपका अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है दैट इज़ वाई आपका ये पॉजिटिव होगा। Positive intensity of UDL is zero point two four इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसकी लेंथ से that is thirty this will be the total load due to UDL this is the total load due to UDL and इसकी डिस्टेंस जो होगी आपकी that will be the thirty by two that is fifteen right इसके अलावा कोई आपका लोड नहीं है, आप इसे कैलकुलेट कर लोगे तो जो आपको वैल्यू मिलेगी, वो मिल रही है आपको। कितनी मिल रही है? सिक्सटी एट मिल रही है। फटाफट ज़रा कैलकुलेट करके देखो जरा इसको, मैं भी कर सिक्सटी एट मिल रही है, ओके।
Yes sir. Yes sir.
हाँ तो ये आपका यूनिट क्या हो गया? Sixty eight kilo newton per metre है ना? ऐसे हमने आपका बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेट कर दिया। सिमिलरली आपका हम शेयर फोर्स भी कैलकुलेट कर सकते हैं। जो हम जनरली आपका सेम ही प्रोसीजर है जो हमने आपका सोम में पढ़ा था सिंपली सपोर्टेड बीम में, वही प्रोसीजर हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। राइट तो शेयर फोर्स में हम क्या करते हैं आपका? केवल फोर्सेस देखते हैं, उनकी डिस्टेंस नहीं देखते हैं। तो कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं आपका? एक अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्टीन का लग रहा है, फिर एक डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपका ट्वेल्व लग रहा है, और एक आपका टेन भी लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में। फिर आपका ड्यू टू यूडीएल आपका एक अपवर्ड डायरेक्शन में पॉजिटिव लग रहा है, कौन सा लग रहा है? Zero point two four multiply by thirty ये आपका अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है ड्यू टू यूडीएल है ना? तो यही चार फोर्सेस लग लग रहे हैं। तो इनको आप अगर सॉल्व करोगे तो आपका ये कितना आ रहा है वैल्यू फटाफट से बताओ। नेगेटिव में आ रहा है zero minus zero point eight यही आ रहा है आप लोगों का भी।
Yes sir minus.
राइट बिल्कुल सही वैल्यू आपकी, ठीक है, बिल्कुल सही वैल्यू आपकी है। तो देखो, इस तरीके से आप bending moment shear force calculate कर सकते हो किसी भी सेक्शन पे। जो दूसरा वाला सेक्शन है, वो आपके लिए मैंने छोड़ता हूँ, आप लोग उसे सॉल्व करना और देखना आपकी वैल्यूज़ क्या आ रही है। और देखो, आप यहीं तक पढ़ते हैं आज के लिए, काफ़ी है।